हेलो दोस्तों, मैरी क्रिसमस। स्वागत है आपका AMROZ INSTITUTE के YouTube Channel पर। दोस्तों आज हम आपके लिए लेके आए हैं mouse से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन। दोस्तों आपको हमारी ये वीडियो कैसी लग रही है प्लीज कमेंट बॉक्स में बताएं और अपने दोस्तों के साथ इन वीडियोस को शेयर करें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को जरूर क्लिक करें ताकि आपको हमारी वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की हमारी ये वीडियो। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं mouse के बारे में और इस mouse की वीडियो को हम दो पार्ट्स के अंदर डिवाइड करेंगे। तो ये पहला पार्ट है, दूसरा पार्ट आपको मिल जाएगा। दोस्तों क्वेश्चन ये आता है कि mouse कहते किसे हैं, what is mouse. एक कॉमन सा क्वेश्चन है और आप में से कई दोस्तों को पता भी होगा कि mouse किसे कहते हैं। Mouse हमारे कंप्यूटर की एक इनपुट डिवाइस होती है जिसे कंप्यूटर की पॉइंटिंग डिवाइस भी कहते हैं। आप इसे कंप्यूटर की इनपुट डिवाइस कह सकते हैं या आप इसे कंप्यूटर की पॉइंटिंग डिवाइस कह सकते हैं, जिसका यूज होता है कंप्यूटर में किसी भी काम को सेलेक्ट करने के लिए एंड किसी भी काम को मूव करने के लिए। तो जवाब निकालते हैं, what is mouse. Mouse computer की एक इनपुट या पॉइंटिंग डिवाइस होती है जिसका यूज कंप्यूटर में किसी भी काम को सेलेक्ट करने के लिए या कंप्यूटर में किसी भी काम को मूव करने के लिए किया जाता है। ये तो रही mouse की डेफिनेशन। और ऑब्वियसली दोस्तों आप भी कंप्यूटर के अंदर एक mouse का यूज कुछ इसी प्रकार से करते हैं। या तो आप किसी काम को सेलेक्ट करने के लिए करते हैं, मींस क्लिक करने के लिए करते हैं, या किसी भी काम को मूव करने के लिए, या मैं कहूं ड्रैग करने के लिए करते हैं। अब इस डेफिनेशन के अंदर दो क्वेश्चंस हमारे सामने और निकल के आ गए कि भाई ये इनपुट डिवाइस क्या है और ये पॉइंटिंग डिवाइस क्या है। अगर दोस्तों आपको ये नहीं पता कि mouse को कंप्यूटर के इनपुट डिवाइस क्यों कहते हैं तो इसका जवाब तो आपको हमारी पुरानी वीडियो में देखना पड़ेगा। और पुरानी वीडियो अगर आपने अभी तक नहीं देखी है तो ऊपर आई बटन पर हमने उसका लिंक दे रखा है, आप उस पर क्लिक करके हमारी पुरानी वीडियो देख सकते हैं और निकाल सकते हैं जवाब कि mouse को कंप्यूटर की इनपुट डिवाइस क्यों कहते हैं। बात कर लेते हैं हम कि भाई mouse को कंप्यूटर की पॉइंटिंग डिवाइस क्यों कहते हैं। दोस्तों इसका जवाब भी बिल्कुल सिंपल है और आपको भी शायद ये आइडिया होगा। जब आप कंप्यूटर पर mouse यूज करते हो दोस्तों तो आपने देखा होगा कुछ एक ऐसा ऑप्शन साथ में चल रहा होता है जिसे कई लोग कर्सर कहते हैं, कुछ लोग इसे एरो कहते हैं और बहुत कुछ लोग इसे पॉइंटर कहते हैं।
तो दोस्तों क्वेश्चन का जवाब यह है कि भाई mouse को कंप्यूटर की पॉइंटिंग डिवाइस क्यों कहते हैं? क्योंकि ये एक पॉइंटर के थ्रू वर्क करता है, एक पॉइंटर के थ्रू सारा काम करता है। सो दैट्स वाई हम mouse को कंप्यूटर की पॉइंटिंग डिवाइस कहते हैं। चलो दोस्तों ये तो आपको हो गया क्लियर। अब क्वेश्चन ये आता है कि भाई mouse का इन्वेंशन किसने किया? Mouse का इन्वेंशन किसने और कब किया? दोस्तों mouse का जो इन्वेंशन हुआ है वो हुआ आपका 1963 में, जिसको इन्वेंट किया था डगलस एंजलबर्ट ने किया। अब अगर आप इंटरनेट पे सर्च करें दोस्तों तो आपको जो ये इन्वेंशन की जो ईयर मैंने यहाँ पर मेंशन किया है, ये आपको 1963 या 1964 भी मिल सकता है कि भाई mouse का इन्वेंशन कब हुआ, 1963 या 1964 में। तो दोस्तों ऐसा कोई फैक्ट आपको बिल्कुल क्लियरली नहीं मिल पाएगा। सो मैं कहूँगा कि आप इसको 1963 या 1964 कोई एक भी मान सकते हैं, क्योंकि पर्टिकुलर डेट तो वहाँ पर भी मेंशन आपको नहीं मिलेगी। तो mouse का जो इन्वेंशन हुआ वो 1963 के अंदर हुआ और जिसको इन्वेंट किया था डगलस एंजलबर्ट ने। अब हम बात करते हैं एक mouse के स्ट्रक्चर के बारे में और हम उसे अंडरस्टैंड करने की कोशिश करते हैं। दोस्तों एक mouse के अंदर हम बात करते हैं कितने बटन्स होते हैं, या मैं कहूं एक mouse के अंदर कितने क्लिक्स होते हैं। एक mouse के अंदर कितने बटन्स होते हैं, या मैं कहूं कि एक mouse के अंदर कितने क्लिक्स होते हैं। तो देखिए मान लीजिए दोस्तों ये मेरे mouse का स्ट्रक्चर है। चलिए मैंने इसके अंदर एक वायर भी लगा दी। ये मेरा एक mouse का स्ट्रक्चर है। यहां पर मेरा एक बटन होता है जिसे हम कहते हैं mouse का लेफ्ट बटन। इसे आप mouse का लेफ्ट क्लिक भी कह सकते हैं। ये होता है आपका mouse का राइट बटन, जिसे आप mouse का राइट क्लिक भी कह सकते हैं। दोस्तों यहां पर एक क्लिक और होता है आपका, अगर आप देखें एक mouse जो आपका होता है तो यहां पर हो गया आपका लेफ्ट बटन, राइट बटन और ये आपका स्क्रॉल बटन, और ये होता है आपका स्क्रॉल। तो ये हो गया आपका स्क्रॉल बटन, स्क्रॉल क्लिक या स्क्रॉल बटन, और ये रहा आपका स्क्रॉल।
तो एक mouse को हम कुछ इन पार्ट्स के अंदर डिवाइड कर देते हैं, जिसमें आपका ये लेफ्ट बटन होता है, ये राइट बटन होता है, इसके अंदर आपका स्क्रॉल बटन होता है और ये आपका होता है स्क्रॉल, या आप इसे व्हील भी कह सकते हैं। अब कॉमन सा अगर हम इनके यूज की बात करें तो mouse का जो ज्यादातर काम होता है वो लेफ्ट क्लिक के थ्रू होता है और इसका काम होता है किसी भी काम को सिलेक्ट करना या किसी भी काम को क्लिक करना एंड किसी भी काम को मूव करना। बात करें अगर हम राइट क्लिक की, तो जब कभी भी दोस्तों आप अपने मॉनिटर स्क्रीन के ऊपर राइट क्लिक प्रेस करते हो तो आपने देखा होगा एक लिस्ट ओपन हो जाती है। मींस मैं कहता हूं कि जो राइट बटन का यूज होता है वो एक ऑप्शन लिस्ट खोलने के लिए होता है। बात करते हैं स्क्रॉल या व्हील का, तो आपने भी देखा होगा जब आप किसी प्रोग्राम में काम कर रहे होते हैं तो जो स्क्रॉल होता है, आपका जो स्क्रॉल होता है, इसका यूज हम स्क्रीन में ऊपर जाने के लिए या स्क्रीन में नीचे आने के लिए करते हैं। एंड जो स्क्रॉल बटन होता है दोस्तों, ये भी कुछ स्क्रीन में ऊपर या नीचे आने के लिए इसका यूज किया जाता है। वैसे स्क्रॉल बटन का बहुत कम लोग यूज करते हैं और I hope आपने भी शायद कभी यूज ना ही किया हो। तो दोस्तों ये तो रहा हमारा mouse का स्ट्रक्चर और I hope आपको ये सामने भी आ रहा होगा, बिल्कुल क्लियरली आ रहा होगा दोस्तों। और अगर क्लियरली आ गया है और आपको काफी कुछ सीखने को मिला है दोस्तों, तो प्लीज फटाफट लाइक कर दीजिए। चलिए दोस्तों अब हम बात करते हैं इससे आगे निकल के और अब हम देखते हैं कि भाई एक जो mouse होता है वो कितने प्रकार का होता है। दोस्तों आपको पता है, डेफिनेटली मैं कह सकता हूं कि आपको इस क्वेश्चन का जवाब नहीं पता होगा। एक mouse हमारा तीन प्रकार का होता है, types of mouse, types of mouse. दोस्तों mouse को हमने तीन कैटेगरीज के अंदर डिवाइड किया है। एक होता है आपका मैकेनिकल mouse, एक होता है आपका ऑप्टोमैकेनिकल mouse और एक होता है आपका ऑप्टिकल mouse. दोस्तों पहला क्वेश्चन आप लोगों के लिए यही है कि बताइए आज के टाइम में जो आप mouse यूज करते हैं, फॉर एग्जांपल लाइक मान लीजिए मेरे पास एक mouse है, ये जो mouse है ये कौन सा mouse है, मैकेनिकल mouse है, ऑप्टोमैकेनिकल mouse है या ऑप्टिकल mouse है? चलिए इस क्वेश्चन का जवाब भी दे देंगे। फिलहाल बात करते हैं मैकेनिकल mouse के बारे में। दोस्तों मैकेनिकल mouse at present time में अब यूज नहीं होते हैं, बहुत पहले इनका यूज किया जाता था। आप में से कई दोस्तों को पता होगा जब पहले mouse होते थे उन माउसों में यहाँ पर नीचे ये जो बेस है इसका, यहाँ पर एक बॉल होती थी और ये जो mouse है उस बॉल के थ्रू वर्क करता था। उसके अंदर क्या था कि ऑप्टिकल सेंसर लगे, सॉरी उसके अंदर मैकेनिकल सेंसर लगे हुए होते थे और उन मैकेनिकल सेंसर से जब ये बॉल टच होती थी तो वो उसी डायरेक्शन में हमारा mouse का पॉइंटर मूव किया करता था। मींस मैकेनिकल mouse वो mouse होते थे जिनके नीचे एक बॉल लगी होती थी और इस टाइप के mouse को चलाने के लिए स्पेशली आपका mouse पैड का यूज किया जाता था।
देन दोस्तों उसके बाद आए ऑप्टोमैकेनिकल mouse. जो ऑप्टोमैकेनिकल mouse है दोस्तों, ये ऑप्टिकल और मैकेनिकल mouse के कॉम्बिनेशन थे। इनके अंदर मैकेनिकल सेंसर यूज ना होके इनके अंदर यूज होने लगा optical sensor. So that's why इन्हें हम कहने लगे ऑप्टो मैकेनिकल mouse. इनके अंदर भी बॉल यूज होती थी, मींस यहां पर भी बेस में एक बॉल यूज होती थी और यहां पर भी बॉल यूज होती थी, बट यहां पर जो सेंसर आया वो आया आपका optical sensor, optical sensor. And then at present time में, एट प्रेजेंट टाइम में दोस्तों जो हम mouse यूज करते हैं वो mouse हमारा है ऑप्टिकल mouse. ये mouse आप यूज करते हैं और इस टाइप के जो mouse है दोस्तों इन्हें हम ऑप्टिकल mouse कहते हैं और इनके अंदर एक प्रकार से ऑप्टिकल सेंसर का यूज किया जाता है। इनके अंदर दोस्तों यूज की जाती है एलईडी, लेजर लाइट्स का यूज किया जाता है दोस्तों इनके अंदर, laser light, laser light, LED means light emitting diode. तो ये जो ऑप्टिकल mouse है दोस्तों इनके अंदर आपका यूज किया जाता है, अ, एलईडी लाइट्स या मैं कहूं लेजर लाइट्स का। दोस्तों अब इसके बाद जो क्लास हमारी बनेगी वो बनेगी कि भाई ऑप्टिकल mouse कितने प्रकार के होते हैं और लाइक एक जो mouse हमारा होता है उस mouse के अंदर, अ, रेड कलर की स्पेशली लाइट्स का ही यूज़ क्यों किया जाता है, रेड कलर के लेजर लाइट का यूज़ क्यों किया जाता है। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस हम आने वाली वीडियो में देखेंगे दोस्तों। तो बताइए दोस्तों कैसे लगी आपको हमारी ये वीडियो। अगर आपको अच्छी लगी है तो प्लीज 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 इसे लाइक करें, शेयर करें और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करें। और हाँ, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें और बने रहें AMROZ INSTITUTE के YouTube Channel के साथ।